तो दोस्तो आज हम लोग जो है राजस्तान की राजधानी जैपुर में आई हैं जहां पे सिटी फार्ग का निर्मान अभी दिवाली से कुछ दिन पहले किया गया बताया गया कि मुख्य मंतरी असोग गहलोजी का मेगा प्रोजेक्ट था जो को दो सो करोड से भी अधिक की लागत में इसको बनाया गया इसके चर्चे तमाम मीडिया चैनल्स में किये गए बहुत बहतरी बहुत ही उंदा शिटी फार्ग है लेकिन इसकी सच्चा ही जब हमने वहां ग्राउन पे जाके देखा तो ऐसा लगा के सरकार ने आनन फानन में जल्द वाजी में इस प्रोजेक्ट का उद्गाटन कर दिया और लोग का अरपन भी कर दिया यहां पे लोग आतो रहे हैं भीड जो है कापी संक्या मारी हजारों की संक्या में लोग यहां देखने को आते हैं लेकिन मायूस होकर लोट जाते हैं इसकी वज़े आदा अधूरा काम और लोगों का यहां तक कहना है कि हो सकता है दो सो करोड से अधिक का जो फ्रोजेक्ट है यह सिर्फ सरकारी जमीन को अधिकरत करना और पैसों का गवन करने वाले चीज़े हैं जोंकि पूरी तरह से विक्षित नहीं हुआ अभी तक इसके बावजूद इसका लोका अरफन क कर देना बहुत कुछ कहता है यह देखिए अब से बड़ी बात यह है कि इस पार्क में कुछ मूर्तियां लगाई गई है जो कि अंग्रेजियों के जमाने की मूर्तियों को जैसे भी लगती है लेकिन इस मूर्तियों में इस पार्क में एक भी मूर्ति एक भी चबी ऐसी नह परहल पार्क कैसा लगा रही है? अब सरे बता हूं तो भी काम अभी चल रहा है, अभी 50% काम हुआ है मेरे साथ से लगता है कि 200 करूर का प्रोजेक्ट है ही है लगता है कि प्रोजेक्ट होगा, व और काम होना चाहिए इस हिसे साब से काम चल रहा है पुब्लिक तो अभी से आ रही है उसको बहुत पसंद आ रहा है जिसे आप से इतना भी इंटीगेट उसका बना हुआ है पैसे आपको क्या कहना है आपको काम है जो देखा जा सकता है बाकी पड़ा है यह काम बोल रहा है सामने से यह काम बोल रहा है मिट्टी के दोरे बने हुए है यहां पर लाइट रहा है लेकिन 200 क्रोड का प्रोजेक्ट लगवग कंप्लीट हो चुका यह देखिये यह वो एरिया है जहां पर लेजर सो होता है लेकिन अभी तो दिन शुरुवात भी नहीं हुई लेजर सो की उससे पहले ही लेजर सो खराब हो चुका है यहां के जो गाड है रगवाली करने वालों उन्होंने वताया है कि लेजर सो कुछ दिनों पहले खराब हो चुका है जिसकी कंप्लैन की जा चुकी है लेकिन इसके बावजूद भी सही नहीं हुआ है लोग आते हैं घूम कर चले जाते हैं ठीक हमारी तरह हम गए घूम कर च की जा रहीं थी दन्यवा दोस्तों